हाँ हाँ मुझे पता है आप यहाँ मुझे बोलने आओ कि ब्रो तेरा थंबनेल देख, थंबनेल में ही SpaceX के स्ट्रीम कितना बेटर दिख रहा है। पर देखो कैमरा अकेला चीज नहीं होता एक livestream एक्सपीरियंस का, और ऐसी ब्लैक एंड व्हाइट थिंकिंग हम नहीं करते। तो आज मैं आपको कन्विंस करूंगा कि क्यों regardless of bad camera quality ISRO के स्ट्रीम्स बेटर है, ऑब्वियसली मेरे ओपिनियन में। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं pre launch से, यानी launch से पहले हमें क्या इन्फॉर्मेशन मिलता है। SpaceX यूजुअली एक दिन पहले ऐसे कमर्शियल मिशन के लिए अनाउंस करता है कि कल हम ये ये कस्टमर्स को launch करने वाले हैं। मे बी कस्टमर्स के थ्रू हमें कुछ टाइम पहले पता चले कि ये launch होगा, बट यूजुअली एक दिन पहले ऑफिशियली। ISRO दूसरी तरफ दो वीक पहले हमें हिंट्स मिलने लगते हैं मीडिया के थ्रू कि क्या launch होगा। वन वीक पहले ऐसे ऑफिशियल अनाउंसमेंट आती है सोशल मीडिया पे, पर ISRO वही नहीं रुकता अपने मिशन के लिए। ISRO अपने वेबसाइट पे एक डेडिकेटेड मिशन पेज सेटअप करेगा जिसमें गैलरी होगी। उस गैलरी में बहुत हाई रेजोल्यूशन इमेजेस होते हैं, मतलब खतरनाक जूम कर सकते हो उस इमेजेस के ऊपर। सेकेंडली एक वीडियो होता है उस मिशन के बारे में जिसे ISRO usually as curtain raiser refer करता है, जहाँ पे काफी सारे असेंबली शॉट्स और उस पेलोड का मतलब रॉकेट के ऊपर डालना वगैरह के शॉट्स होते हैं जो काफी कूल होता है। और थर्डली सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ISRO एक प्रेस किट या एक पीडीएफ डॉक्यूमेंट डालता है, इसे पहले ब्रोशर कहा जाता था, जिसके ऊपर काफी सारे डिटेल्स होते हैं टेक्निकल लेवल पे। सबसे पहले तो अगर रॉकेट का कॉन्फ़िगरेशन कि कोई अगर एक्स्ट्रा थ्रस्टर्स वगैरह डाले कि नहीं, ये कैसे एक्सरे कैसे दिखता है रॉकेट का वगैरह वगैरह। उसके बाद होंगे कस्टमर पेलोड्स के डिटेल्स कि कौन सा कस्टमर पेलोड है, कहाँ है लगाया हुआ है उसे रॉकेट के ऊपर, और उसके जनरल एक डिस्क्रिप्शन। थर्डली और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, एक डिटेल टेबल होता है जिसमें टाइम्स मेंशन्ड होते हैं कब क्या इवेंट होगा। एक मिनट बाद ये बूस्टर सेपरेट होगा या पांच मिनट बाद ये इंजन स्टार्ट होगा, ये इंजन स्टॉप होगा, चालीस मिनट बाद शायद ये सैटेलाइट पहले सेपरेट हो या बाद में वो सेपरेट हो। तो काफी सारा टेक्निकल डिटेल एकदम टाइम टू टाइम। तो अगर आप launch देख रहे हो, आप ये टेबल हाथ में रख सकते हो और आपको एग्जैक्ट पता चल सकता है कि क्या कब होने वाला है इस launch में, जो काफी इंसान है। SpaceX इसके करीब भी कुछ नहीं करता है। देखो आप में से एक छोटा माइनॉरिटी लोग बोलेंगे कि इस इतना सारा डिटेल्स का मैं करूँ क्या। देखो हम सब लोग जो है Gareeb Scientist कम्युनिटी और सब नर्ड लोग, हम नर्ड्स हैं, हम गीक्स हैं, हमें डिटेल्स चाहिए, हमें मतलब तलब है टेक्निकल डिटेल्स की। नॉर्मल लोगों को इलीगल सब्सटेंसेस करके नशा चढ़ता है, हम लोगों को ये साइंटिफिक डायग्राम्स और ग्राफ्स और ये प्लॉट्स देख के सब नशा चढ़ता है। तो मतलब ये थीम ही होने वाला है इस वीडियो का। तो हाँ, तो pre launch के मामले में SpaceX बहुत शिट कवरेज देता है और ISRO का कवरेज काफी अच्छा है। अब आते हैं मसाला के ऊपर, livestream के ऊपर। Straight away no doubt SpaceX के cameras वे बेटर है। उनकी आप कलर देख लो, कॉन्ट्रास्ट देख लो, उसकी शार्पनेस देख लो, स्ट्रीम की रेजोल्यूशन देख लो, तो 4K तक भी चले जाता है। और जो ट्रैकिंग का जो एक्यूरेसी है वो इतना अच्छी तरह ट्रैक करते हैं रॉकेट को, इंसेनली गुड, कोई कंपैरिजन है ही नहीं। ISRO दूसरी तरफ एकदम शिट कैमरा क्वालिटी, मतलब इसे शुगर कोट करने का तरीका ही नहीं। पहले तो वो launch के टाइम पहले ही लो एक्सपोजर सेट करके रखते हैं, तो पहले पहले अंधेरा अंधेरा होने लगता है रॉकेट में, और जब रॉकेट का आग लगती है मतलब बूस्टर्स की, तब वो जाके ब्राइट होता है। मतलब क्या ही, मतलब इतना बुरा कैसे है। और यहाँ पे मैं एक और चीज क्लियर करना चाहूंगा, काफी लोग doordarshan को ब्लेम करते हैं कि doordarshan की वजह से ISRO की कैमरा क्वालिटी बैड है, पर ऐसा नहीं है। ISRO ही रिस्पॉन्सिबल है इस घटिया फुटेज के लिए। देखो कुछ साल पहले या कुछ हाँ एक दो साल पहले मेरा लफड़ा हुआ था doordarshan के साथ। doordarshan कॉपीराइट क्लेम कर रहा था मेरे दूसरे यूट्यूबर्स के ISRO स्ट्रीम्स को, जब वो ओन भी नहीं करते। तब मैंने शशि जो doordarshan की सीईओ उनसे पूछा था कि कौन वो रिस्पॉन्सिबल स्ट्रीम के लिए, तो उन्होंने कहा था कि ISRO के cameras, ISRO का प्रोडक्शन इक्विपमेंट, doordarshan बस एक ब्रॉडकास्टर है, doordarshan को जो मिलेगा वो ब्रॉडकास्ट करेंगे। अब ये पहले नहीं था, कुछ साल पहले मैंने कुछ ISRO रिटायर्ड साइंटिस्ट से बात की थी कि कुछ साल पहले doordarshan कंट्रोल करता था ये सब, तब आपको ISRO स्ट्रीम्स पे वो doordarshan का वो घटिया सा वाटरमार्क दिखता था अगली वाला, अभी नहीं दिखता है ऑफिशियल चैनल के ऊपर। और जब वो लफड़ा हुआ था doordarshan के साथ तो काफी लोगों ने आरटीआई फाइल किया था कि कौन ऑन कर, ओन करता है कॉपीराइट क्लेम। तभी भी ISRO के OMPR यानी office of media and public relations, उन्होंने क्लैरिफाई किया था कि प्रोड्यूसर ISRO है और कॉपीराइट ओनर भी वही है। तो ये इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, doordarshan को ब्लेम मत करो। रिसेंटली पर इंप्रूवमेंट्स दिखने लगे, हमें नए कैमरा एंगल्स वगैरह दिखने लगे हैं launch स्ट्रीम के टाइम। प्लस रिसेंटली एक ड्रोन भी, ड्रोन भी घूमते हुए दिखता है, तो शायद इंप्रूवमेंट्स आ रहे हैं स्लोली स्लोली, देखेंगे। मेरे को भी एक भी डाउट है कि अगर आप इनका ड्रोन का फुटेज देखो तो ड्रोन का फुटेज का जो कलर साइंस है या कलर सिग्नेचर है वो सिमिलर लगता है इनके लॉन्च पैड के कैमरा से। इधर वो सेम कैमरा यूज कर रहे हैं या तो इनका जो एनकोडर है और डिकोडर, इनका जो हार्डवेयर है livestream का वही घटिया है। अभी जनरल livestream के कैमरा छोड़ के बात करते हैं। देखो आ, क्या डिटेल्स मिलते हैं उसके बारे में बात करते हैं हम लोग, मतलब स्क्रीन के ऊपर क्या डिटेल्स दिखते हैं। पहले तो SpaceX एक मस्त जॉब करते हैं नीचे एक सर्कल दिखाने का जिसमें वो नेक्स्ट इवेंट्स दिखाते हैं, मतलब कौन सा स्टेज नेक्स्ट होगा। अब ये बेटर लगता है मेरे को ISRO से, इतना बेटर कि मैंने कॉपी कर दिया। मैं जब लाइव स्ट्रीम्स करता हूँ तो मैं खुद का एक ओवरले एनिमेशन डालता हूँ जिसके ऊपर मैंने ये रिंग कॉपी किया है, क्योंकि वो एक अच्छा वे है नेक्स्ट इवेंट्स दिखाने का। और प्लस SpaceX में वो वेलोसिटी और ये होता है अपना ऑल्टीट्यूड स्टेज का। पर ISRO जो डेटा दिखाता है अपने livestream के ऊपर वो इंसेनली डिटेल्ड है, आप SpaceX से कंपेयर भी नहीं कर सकते। ISRO बहुत सारा डेटा दिखाता है अपने कंसोल्स के थ्रू, काफी सारा डेटा, जैसे ऑब्वियसली एक टाइम तो दिखाएगा ही, प्लस रिलेटिव वेलोसिटी रॉकेट की क्या है, उसका रेंज मतलब कितना डाउन रेंज है वो, किस ऑल्टीट्यूड पे, क्या अपोजी है, क्या पेरिगी है। प्लस आपको दो लाइंस दिखेंगे, एक उसका जो नॉमिनल है मतलब नॉर्मल परफॉर्मेंस और दूसरा जो है लाइव डेटा जो आ रहा है रॉकेट से वो मैच कर रहा है कि नहीं। इससे आपको पता लग सकता है कि रॉकेट ओवर ओवर परफॉर्म कर रहा है, अंडर परफॉर्म कर रहा है, कुछ वरी करने का है। बीच बीच में आपको मैप्स भी दिखाएंगे कि कहाँ है, अगर आप मैप पे देखो, ये SpaceX भी दिखाता है, उनका बेटर फॉर्म है वो दिखाने का। प्लस एक इवेंट लॉग और और एक कूल चीज जो ISRO दिखाता है वो जो रॉकेट का जो कंप्यूटर है ऑनबोर्ड वो क्या कमांड्स फायर किया है और अगर वो कमांड सक्सेसफुली हुए कि नहीं। जैसे अगर इस केस में आप देखो तो यहाँ आपको दिखेगा P S two E N G S T R T, मतलब P P S L V stage two engine start. और तो ये सब जो है वो फ्लाइट इवेंट्स है और ये मतलब बेटर आइडिया देते हैं एक व्यूअर को कि क्या इवेंट्स हुए कि नहीं सक्सेसफुली। और ये सब लाइव डेटा से आ रहा है, ये सब स्ट्रीम डेटा से आ रहा है। रिसेंटली सिंस वो ऑनबोर्ड फुटेज दिखाते नहीं, ऑल्दो ISRO के पास ऑनबोर्ड फुटेज है, SpaceX अगर आप देखो तो ऑनबोर्ड फुटेज दिखाते हैं, राइट, ISRO के पास भी है और उनकी मिशन कंट्रोल में वो दिखता है, पर वो हमें लाइव नहीं दिखाते, मुझे नहीं पता क्यों। पर उसके कम, उसके कंपेंसेट करने के लिए ISRO अभी अच्छे एनिमेशंस दिखाने लगे और ये एनिमेशंस लाइव है, मतलब रॉकेट का लाइव डेटा लेके ये एनिमेशंस बन रहे हैं। तो अगर आप डेटा वाइज देखो, ये जो ISRO डेटा दिखा रहा है, इतना डेटा दिखा रहा है कि मैंने मेरा एक डेडिकेटेड वीडियो है ये बस एक्सप्लेन करने के लिए ग्राफ्स क्या है और इसका मीनिंग क्या है। इस डेटा की वैल्यू जो है वो बहुत ज्यादा है कंपेयर टू एनीथिंग। मेरे अगर आप मेरे हिसाब से पूछो एज ए नर्ड, मेरे को ये डेटा ज्यादा इंपॉर्टेंट है वर्सेस कैमरा फीड, पर ऑब्वियसली मुझे चूज नहीं करना चाहिए, right. I hope, I wish ISRO हमें दोनों अच्छा देता। देखो ऐसा नहीं है कि ISRO का परफेक्ट है livestream, ऑब्वियसली बैड है, बट ये सब उनके स्ट्रेंथ्स है, ये डेटा दिखाना है, ग्राफ्स दिखाना, ये सब दिखाना। अगर आप नासा का स्ट्रीम भी देखो तो वो बहुत घटिया होता है आजकल। एस एल एस जब उन्होंने रिसेंटली स्ट्रीम किया, नीचे एक प्रोग्रेस बार था, पर वो प्रोग्रेस नहीं कर रहा था, मतलब वो जंप कर रहा था एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक। तो ये देखो कभी ना कभी फ्यूचर में जाके ISRO अपने cameras अपग्रेड करेगा, specially as Gaganyaan comes close. तो आई होप जो भी वो लोग रिस्पॉन्सिबल है इसके लिए वो cameras अपग्रेड करे ही ऑनबोर्ड और लॉन्च पैड वाले, पर इस ये सब एस्पेक्ट के साथ कॉम्प्रोमाइज ना करे। ये सब जो है वो ISRO का स्ट्रेंथ है, और अगर ISRO अपने स्ट्रेंथ्स को लेके अपने जो वीकनेसेस है जैसे कैमरा क्वालिटी उसे इंप्रूव करे तो ISRO के streams one of the best बन सकते हैं पूरे दुनिया के। तो इसलिए मेरे को ये ओवरली एक्स्ट्रा नेगेटिव, मैं यूजुअली आपको बताया बहुत नेगेटिव होता हूँ, बट इस केस में मेरे को थोड़ा बहुत उसका अच्छा साइड भी अप्रिशिएट करना था, बस इतना ही था। चैनल को सपोर्ट करना है तो ज्वाइन बटन दबा सकते हो, मेंबर बन सकते हो, आपको डिस्कॉर्ड एक्सेस, प्राइवेट एक्सेस मिलेगा, प्लस वॉलपेपर्स मिलेंगे और हम कॉल्स भी करते हैं। अगर आप सेकेंड टीयर वगैरह लोगे तो आपका नाम आएगा स्ट्रीम ये वीडियो के ऊपर, जैसे अभी आ रहा है लोगों का, और अगर आप हाईएस्ट टीयर लोगे तो मैं आपका नाम ले लूंगा मुंह से। मनोहरन, कार्तिकेय देवाल, जयम शर्मा, रोहित सवर्णा, वुटला चैतन्य, नारायण प्रसाद, प्रदीप मोहनदास, आकाश पटेल, एनोनिमस, तन्मय देशपांडे, निशन कुमार, विशाल बारोत, पल्लव रानडे, हाइड्रेटिंग, कृपल पटेल, निशन प्रजापति, शौनक पेरनी और संजोत कावड़े।